वोट्सअप नमबर के नाम not showing problem वोट्सअप में नमबर से but not showing problem आप सभी दोस्तों को भी यहाँ पे कुछ इस पर कहाँ से problem से face करने को मिलती है जो भी आपके वोट्सअप पे contact है यहाँ पे mobile phone में contact है आप लोट्सअप पे जाते हो तो फ्रेंड यहाँ पे जो contact के जो नाम है वो आपको सो नहीं हो रहे है तो ऐसी स्तिती में करना क्या है इस वीडियो को फ्रेंड complete full watch करना है और आपको step by step trick को अपलाई करना है जिसके बाद में फ्रेंड आपके वोट्सअप पे contact, save contact जो norm not showing problems space करने को मिल लिए यह fix out हो जाएगी 100% ओके फ्रेंड so that जादा time based ना करते हुए वीडियो को start कर लेते हैं आपको यहाँ से cut मारना है simply अब आपको क्या करना है officially google play store open करना है फ्रेंड आपको कुछ इस प्रकास से options देखने को मिलेगा friend play store में सर्च बार में आपको जाना है whatsapp सर्च करना है जैसे whatsapp सर्च करते हो whatsapp applications आएगा आपको check out करना है कही ना कहीं friend आपका whatsapp update तो नहीं मांग रहा है यदि update मांग रहा हो तो यहाँ से उसको update करना है whatsapp को new latest version के साथ में update करने के बाद में आपका काम है यहाँ से complete हो जाएगा ओके यहाँ से cut मारना है cut मारने के बाद में phone की setting open करना है कुछ इस पर कहाँ से interface आएगा आपको नीचेक साइड में आना है आपको सबसे पहले check out करना है system update भी आना है about device पर जाना है आपको अपने mobile phone को check करना है कहीं ना कहीं फ्रेंड आपका mobile phone update तो नहीं मांग रहा है यदि फ्रेंड आपका mobile phone update मांग रहा हो एक new latest version के साथ में तो simply mobile phone को update कर लेना है update करने के बाद में जो भी guys यहाँ पर आपकी sim है जिसमें आप लोग internet यूज़ कर रहे हैं में contact calling वगेरा कर रहे हो तो guys यहाँ पर simply क्या करना है उस sim को हमेशा आपको sim बन में ही आपको डालना है ओके फ्रेंड इदी sim 2 में पड़ी हुई तो उसको निकाल के sim बन में डाल देना है एंड उसके बाद में स्टेटिंग open करना है आपको app setting app management का एक आपको options मिलेगा आपको यहाँ पर जाना है आपको whatsapp सर्च करना है whatsapp आएगा उसके ओपर tape 2 करना है फ्रेंड कुछ इस प्रकाश से आपको options देखने को मिल जाएगा आपको एक बार force stop करना है दन आपको यह permissions करके आपको एक options मिलेगा इसको उपर click करना है permissions पर आने के बाद में आप सभी permissions को allow करना है जैसे कि contactors की permissions होगी इसको भी allow करना है all locations permissions यह सारी permissions को आपको allow करना है friend permissions को allow करने के बाद में आच से cut मरना है अब बैक्ग्राउंट से आपको WhatsApp, WhatsApp को हटा देना है ठीक है आप इतना करने के बाद में लास्ट में एक काम करना है आपको अपने पाबर वाली विटन पर प्रेज करना है आपको मुवाइल फोन को रेस्टार्ट कर लेना है ओके फ्रेंट जैसी मुवाइल फोन को आप लोग रेस्टार्ट करते हो रेस्टार्ट करने के बाद में आपका काम है कंप्लीट हो जाएगा फिर सिंपली आपको WhatsApp को ओपन करना है आप जो भी फ्रेंट आपका कॉंटेक्ट दिख रहा था जैसे कि सेव कॉंटेक्ट उसका नाम नहीं आ रहा था और यहां पे फ्रेंट आपका जो नाम है वो आने लगेगा कुछ इस प्रकास से देख सकते हो इसे आपके मुवाइल फोन में सेव नंबर है उनके नाम है सो होने लगेगे सो आप लोग समझ चुके वाकि उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया हो लाइक इन चनल को सब्सक्राइब दिरूर करना है ठैंक्स वरोचिंग जैहिंद जैवारत